नमस्कार! आपकी हेल्थ को लेकर हमारे इस खास प्रोग्रेम हेल्थ टिप्स में आपका सौगत है डियाबिटीज, माइगरेन, ब्लड प्रेशर, लगबख हरती से आदमी को इन बीमारियों ने जकड़ा हुआ है तो क्या आप जानते हैं कि इन गंवीर बीमारियों को भी जड़ से खत्म किया जा सकता है? हैरान बिलकुल मत होना! और अकसर ये भी देखा जाता है कि डॉक्टर ऐसे मरीज को काफी हैवी दवाईयां देते हैं लेकिन आप इन बीमारियों में इस्तेमाल की जाने वाली हैवी दवाईयों से हमेशा के लिए छुटकारा भी पा सकते हैं और निरोग होकर एक स्वस्त जीवन अपना सकते हैं ये सब कैसे मुम्किन है? इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे वीडियो पूरा देखें जिसमें बहुत ही अनुभवी डॉक्टर आपको इन बीमारियों के जड़ से इलाज में निशुलक जानकरी देंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर विपिन चंद्रा वोस्तों आजकल लोग डियाबिटीज और ब्लड पेशन जैसी बीमारियों से परिशान रहते हैं कई बर आप और आपके परिवार बाले भी रहते हैं जिसमें काफी खर्चा होता है और लगातार दवाईयां बढ़ती ही जाती हैं फिर भी बीमारी ठीक नहीं होती जिससे साइड इफेक्ट और हार्ट अटेक का खत्रा बने रहता है आपको इन रोगों से उचित इलाज की जानकारी देने के लिए हमने बाद की डॉक्टर ललित मोहनभट से जो इन रोगों को जड़ से खत्म करने और हमेशा के लिए दवाईयों से निजार दिलाने का दावा कर रहे हैं जिसके लिए वेकोट भी कायकल नाम से आश्रम में परमर्श देते हैं आपको ये जानका है हैरानी होगी कि इन गंबीर रोगों का प्रकर्थिक रूप से भी इलाज होता है तो चलिए जान लेते हैं डॉक्टर सहाब से की कैसे ये सब मूमकिन है आज हम लोग बात करेंगे नैचरोपेथी के उपर कि ये नैचरोपेथी क्या है और ये कैसे काम करती है कि आज के समय में हम जो देख रहे हैं कि लोग बहुत परिशान है बहुत सारी बीमारियों से लोग परिशान है तो इसका हल कैसे हो घर बैटे-बैटे आप अपने आपको कैसे स्वास्त रह सकते हैं कैसे अपना उप्चार आप खुद कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे जो पहत्री चीज है वो है नैचरोपेथी नैचरोपेथी जैसे कि नाम है यह है प्राकृतिक चिकित्सा इस प्राकृतिन ने हमें जो दिया हुआ है हम उसी का सेवन करके उसी का अनुरूप चलके उसी पंच तत्व को ग्रहन करके कैसे हम अपने आपको ठीक कर सकें यही प्राकृतिक चिकित्सा है जैसे हम जानते हैं कि हमें हवा चाहिए पानी चाहिए अभी हवा पानी है दूप है इन सबका अर्टनेट कुछ नहीं है अर्टनेट कुछ नहीं हो सकता है यही रियल चीज़े हैं जो हमारे शरीर को स्वस्त करती है तो प्राकृतिक चिकित्सा में जो हम आज बात करेंगे वो सबसे पहले में आपको बताता हूँ हमारे शरीर का पी-एच लेवल पी-एच जैसे हम कहते हैं पावर ऑफ हाइड्रोजन अगर हमारी पी-एच लेवल सेवन के आसपास है तो वह हम नॉमल मानी जाती है अगर श आज से ज़ादा ओगा तो वह अलकलाइन होता है तो कोशिश हमें भी होती है कि अपने शरीर को कुछिए हम चीज़े करना करके हैं यह सवाल यह अपलाइन चीज़ें कैसे में मिलेगी यह हमें मेलेगी सबीर रओ फूच्छे अनाज्फ जैसे कि हमारे सalnyaत 창िंऊ्था भी- हें ब hunt सारे फुर्स ए films का सकते हैं किजित इस तरह के हम फूटइ खाएं फिर जो बनाते हैं जालों के चैने केछों के जुब नाथ स्व्रॉट सब्सक्राउट समना कह सकते हैं थ suspense खाने क्या होगा कि हमारी energy level बढ़ेगी हमारी alkaline बढ़ेगा अब ऐसा करने से क्या होगा ऐसा करने से यह होगा कि हम जिस प्राकृतिक चिकत्सा की बात कर रहे हैं हम पृत्वी से जो हमें उर्जा मिल रही है जो प्राण उर्जा मिल रही है हम इसके according इसके अनुरूप हम अपने श प्राकृतिक इलाज के बारे में डॉक्टर साहब ने हमें बताया जो की बिलकुल अलग था अब आपने दूसरी सवाल को भी डॉक्टर साहब से जान लेते हैं कि कैसे प्राकृतिक इलाज से diabetes को जड़ से खत्म किया जा सकता है और कैसे diabetes की heavy दवाईया और insulin से हमेशा के लि की, ब्लड प्रेशर की, माईग्रेन की, सर्वाइकल की, किसी को घुटना प्रॉब्लम है, तमाम सारी दिक्कते हैं, और हर समय यही सुनने में आता है, कि ड्याविलीस का पर इलाज नहीं है, आज गोली खा रहे हो तो गला को आपको इंसुलिन लेनी ही पड़ेगी, ऐसी ब्ल लेकिन प्राक्तिक जिक्सार में ऐसा ही होता है, जो भी आगर आप आहार, विचार, व्यवहार इस पर कंट्रोल कर लो, जो एसिड अलकलाइन की हम बात कर रहे हैं, उस पर कंट्रोल करो, अपने आहार पर कंट्रोल करो, तो आपको जानके हरानी होगी, कि यहाँ पर कहते हैं मैं यहां तक कहता हैं कि कैंसर टर्की की मारिय honestly bye बात एक ही होती है कि अगर आपको डायबिटीस कुछ समय से है तो जल्दी ठी हो जाती है दस साल बीस साल से है तो उन्हें एक महिना दो महिना ती महिने का समय लग सकता है लेकिन आपकी दवाई और इंसुलीन एकदम छूट जाती है तो यह है प्राइक प्रिच गित्सा का कम अज्टो आपको भी घर बैठे इसको इसको से मद्धिति को जान सकते हैं इसको यूज कर सकते हैं इसी में एक चीज आती है जिसे हम कहते हैं प्राण औरजा यह हमारे जानने के लिए बहुत जरूरी कि प्राण औरजा किया है प्राण उर्जा जो हमारे शिरीर में शक्ति का संचार है जो हमारे पूरे शिरीर को चला रही है इसे हम क्याते हैं प्राण उर्जा जैसे उधारन के लिए आप देखिए अगर किसी माता के गर्भ में बच्चा होता है तो उस बच्चे को कैसे माता के नाल से बच्चे के नाल में वो आहर जाता है और वो 9 महें तक किस तरह जीवित रहता है इसको कोई नहीं जानता है कोई इसको हम इंड्यूस नहीं करते हैं क लेकिन वो हटी चिपकाता कौन है आपकी प्राण और्जा, प्राण और्जा बहुत शक्ति चाली है, हमारे पुरे शरीर में प्राण और्जा का संचार होता है, जहां प्राण और्जा नहीं जा पाती है, वहीं हमें दर्द, पीडा या बिमारी होती है, अगर हम दुबारा से उस महा पर शक्ति का संचार कर लेते हैं, अपनी उर्जा को वहा संचार करते हैं, अपना circulation चला लेते हैं, तो आप उस बीमारी से मुक्त हो जाते हैं. तो यही हमारा काम होता है कि आपकी प्राण उर्जा को जाग्रत करना, आपको ऐसा खाना देना, ऐसा आहार देना, ऐसे एकसाइस देना, ऐसे ट्रीटमेंट्स देना, कि जिससे कि आप बीमारियों से एक्तम मुख्त हो जाते हैं, और हमेशा के लिए स्वस्त और सुन्दर जी ऐसे अब आप डियाबिटीज और अन्य दूसरी गंभीर बीमारियों और उनकी दवाईयों से हमेशा के लिए मुक्ती मिल सकती है, दोस्तो आपको ये जानकरी कैसी लगी अमेट कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए, साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन दबाना ना भूले, ताकि आपकी सेहत से जुड़ी हर जानकरी आप तक सबसे पहले पहुचे, नमस्कार